नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel path maker में। मेरे नाम है सौरभ और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक भारतीय पुस्तकें तथा उनके लेखक से संबंधित विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न। मतलब कि दोस्तों आज हम भारत की ऐतिहासिक पुस्तकों के बारे में बात करेंगे जिनसे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। मतलब कि जितने भी हम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे ये सभी किसी न किसी एग्जाम में प्रीवियस ईयर के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, चाहे वो एस एस सी हो, डी एस एस बी हो, के वी एस हो, एन वी एस हो या फिर कोई भी जो भी हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं उनमें पूछे जा चुके हैं। दोस्तों हम जो ये वीडियोज़ लाएंगे ये तीन पार्ट में लाएंगे। आज हम पार्ट वन डिस्कस करेंगे, इसके बाद हम पार्ट टू और पार्ट थ्री भी लेके आएंगे और अगर जरूरत पड़ी तो हम और भी पार्ट लेके आएंगे ताकि सभी के सभी जितने भी क्वेश्चंस रिलेटेड हैं बुक से, भारत की ऐतिहासिक पुस्तकों से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं वो सभी हम कवर करा पाएं। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, शुरू से आखिरी तक जरूर देखिएगा। पहला क्वेश्चन हमारे सामने दोस्तों, राजतरंगिणी पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे पास चार ऑप्शन है, भीष्म साहनी, राजशेखर, कलहन या फिर धर्मवीर भारती। इसका सही आंसर है दोस्तों राजतरंगिणी पुस्तक लिखी है कलहन के द्वारा। ये हमारे दोस्तों ये पुस्तक है राजतरंगिणी, हमारे हिस्ट्री की पहली पुस्तक है जो कि संस्कृत में लिखी गई है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बुद्ध चरित्रम पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे पास चार ऑप्शन है, अश्वघोष, पाणिनि, कालिदास या फिर बंदोपाध्याय। इसका सही आंसर है दोस्तों बुद्ध चरित्रम जो लिखी गई है अश्वघोष के द्वारा लिखी गई है। दोस्तों जो बुद्ध चरित्रम है इसको हम बौद्धों की रामायण भी कहते हैं और ये वर्ल्ड में सबसे ज्यादा बिकने वाली पुस्तकों में से एक है। ठीक है दोस्तों, हम बात करते हैं तीसरा क्वेश्चन हमारे सामने, पृथ्वीराज रासो निम्न पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? इसके चार ऑप्शन है दोस्तों, अरविंद घोष, नागसेन, मेघनाथ देसाई या फिर चंद बरदाई। पृथ्वीराज रासो जो है दोस्तों चंद बरदाई के द्वारा लिखी गई है। इसमें पृथ्वीराज चौहान के बारे में बताया गया है। क्वेश्चन नंबर चार हमारे सामने, यंग इंडिया नामक पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे पास चार ऑप्शन है, Mahatma Gandhi, Mahadevi Verma, Indira Gandhi, A P J Abdul Kalam. Young India पुस्तक लिखी है दोस्तों ऑप्शन ए महात्मा गांधी ने, महात्मा गांधी के द्वारा ही लिखी गई यंग इंडिया पुस्तक। पांचवा क्वेश्चन हमारे सामने ने है, हाफ ए लाइफ पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे पास चार ऑप्शन है, V S Naipaul, Shobhaa De, Rajendra Prasad या फिर Maithili Sharan Gupt. Half a life पुस्तक लिखी गई है दोस्तों option A V S Naipaul के द्वारा। क्वेश्चन नंबर छह हमारे सामने है दोस्तों, विंग्स ऑफ फायर पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? चार ऑप्शन है, मौलाना अबुल कलाम आजाद, ए पी जे अब्दुल कलाम, इंदिरा गांधी या फिर पंडित नेहरू। सही आंसर है दोस्तों option B A P J Abdul Kalam, जो कि भारत के पूर्व राष्ट्रपति हैं, इनके द्वारा ही लिखी गई है क्या? विंग्स ऑफ फायर पुस्तक। क्वेश्चन नंबर सात हमारे सामने है, वंदे मातरम पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे पास चार ऑप्शन है दोस्तों, बंकिम चंद्र चटर्जी, तुलसीदास, फिरदौसी या फिर विशाखा दत्त। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखी गई है वंदे मातरम।
दोस्तों हमसे ये भी पूछ लिया जाता है वंदे मातरम जो लिया गया है वो किस पुस्तक से लिया गया है, फिर किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक के से वो लिया गया है, तो भी इसका आंसर बंकिम चंद्र चटर्जी ही होता है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ हमारे सामने, निम्न में से किसके द्वारा अर्थशास्त्र पुस्तक लिखी गई है? चार ऑप्शन है दोस्तों, मेगास्थनीज, भवभूति, चाणक्य या फिर एडम स्मिथ। आप सभी सोच रहे होंगे दोस्तों इसका आंसर अर्थशास्त्र का तो एडम स्मिथ ही होगा, क्योंकि अर्थशास्त्र के जनक कहलाते हैं एडम स्मिथ। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। जो ये पुस्तक है अर्थशास्त्र, ये क्या है दोस्तों? ये राजनीति की पुस्तक है जो कि चाणक्य ने लिखी है। चाणक्य जो थे गुरु थे चंद्रगुप्त मौर्य के, और उन्होंने इसी पुस्तक में चंद्रगुप्त मौर्य के राज के बारे में, उनके सिंहासन के बारे में या फिर उनकी बायोग्राफी के बारे में ही बताया है कि कैसे राजनीति चला करती थी चंद्रगुप्त मौर्य के काल में। चलिए दोस्तों हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नौ हमारे सामने है, इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे पास चार ऑप्शन है दोस्तों, ए पी जे अब्दुल कलाम, मौलाना अबुल कलाम आजाद, महात्मा गांधी या फिर इंदिरा गांधी। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी, मौलाना अबुल कलाम आजाद के द्वारा ही लिखी गई है इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस हमारे सामने दोस्तों, पंचतंत्र पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे पास चार ऑप्शन है, विष्णु शर्मा, मुंशी प्रेमचंद, तुलसीदास या फिर जयदेव। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए विष्णु शर्मा के द्वारा ही लिखी गई है पंचतंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों ग्यारहवां क्वेश्चन हमारे सामने है, हुमायूं नामा पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? दोस्तों जो हुमायूं नामा पुस्तक है ये बायोग्राफी है हुमायूं की, मतलब कि जीवनी है हुमायूं की, ठीक है। ये किसके द्वारा लिखी गई है? आप सभी सोच रहे होंगे हुमायूं ने खुद ही लिखी होगी, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। इसको, इस पुस्तक को बेगम गुलबदन, उनकी सिस्टर बेगम गुलबदन के द्वारा लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह, my experiment with truth पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? इसका चार ऑप्शन हमारे सामने, इंदिरा गांधी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, महात्मा गांधी या फिर रविंद्रनाथ टैगोर। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, महात्मा गांधी के द्वारा ही लिखी गई थी my experiment with truth. चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह हमारे सामने है, यामा पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा रचित है? हमारे पास चार ऑप्शन दोस्तों, महादेवी वर्मा, शिवानंद, शोभा डे या फिर विशाखा दत्त। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए महादेवी वर्मा के द्वारा ही लिखी गई है यामा पुस्तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबरनामा पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे पास चार ऑप्शन है, अकबर, अबुल फजल, मुल्ला दो प्याजा या फिर बीरबल। दोस्तों अकबरनामा बायोग्राफी है, जीवनी है अकबर की, जिसको लिखा गया है अबुल फजल के द्वारा। आप सभी सोच रहे होंगे कि अकबर ने खुद लिखा होगा, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, इसको लिखा गया था अबुल फजल के द्वारा। चलिए दोस्तों हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पंद्रहवां क्वेश्चन हमारे सामने है, स्पीड पोस्ट पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे पास चार ऑप्शन है, शोभा डे, महादेवी वर्मा, are Venkataraman, Dharmveer Bharti. इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए शोभा डे के द्वारा लिखी गई है स्पीड पोस्ट पुस्तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंडिका पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे पास चार ऑप्शन है दोस्तों, शिवानंद, मेगास्थनीज, दयानंद सरस्वती या फिर राजशेखर। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी मेगास्थनीज। मेगास्थनीज ने ही लिखी है दोस्तों इंडिका नामक पुस्तक, और इसमें किस चीज का वर्णन किया गया? चंद्रगुप्त मौर्य के जो राज राज दरबार था उसके बारे में, उसके सिंहासन के बारे में या फिर उसकी प्रजा के बारे में इस पुस्तक में बताया गया है। चलिए दोस्तों हम बात करते हैं डिस्कवरी ऑफ इंडिया मतलब कि भारत एक खोज नामक पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है। हमारे पास चार ऑप्शन है, महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, रविंद्रनाथ टैगोर या फिर राजेंद्र प्रसाद। इसको लिखा गया दोस्तों ऑप्शन बी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। अहमदनगर की जेल में बंद थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जब उन्होंने इस पुस्तक को लिखा था, मतलब कि भारत एक खोज पुस्तक को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अहमदनगर की जेल में बंद होते हुए लिखा था। आपसे इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है दोस्तों, निम्न में से कौन सी ऐसी पुस्तक है जो कि जवाहरलाल नेहरू के द्वारा जेल में बंद हो रहते दौरान, मतलब कि जेल में कैदी के दौरान, कैद हो के होने के दौरान लिखी गई थी। वो क्वेश्चन आपसे इस तरीके से भी पूछा जा सकता है, जिसका आंसर होगा भारत एक खोज या फिर डिस्कवरी ऑफ इंडिया। चलिए दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह, रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया मतलब कि भारत की पुनः खोज नामक पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई थी। हमारे पास चार ऑप्शन है, मेघनाथ देसाई, अटल बिहारी वाजपेयी या फिर अबुल कलाम आजाद या फिर महात्मा गांधी। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए मेघनाथ देसाई। दोस्तों एग्जामिनर हमें यहाँ पे बहुत ज्यादा कंफ्यूज कराने की कोशिश करता है। यहाँ पे हमसे वो भारत एक खोज और भारत की पुनः खोज, हम पुनः को नहीं देखते और भारत एक खोज देखते ही हम पंडित जवाहरलाल नेहरू आंसर लगा देते। लेकिन दोस्तों आपको ध्यान रखना है रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया मतलब कि भारत की पुनः खोज लिखी गई है मेघनाथ देसाई के द्वारा। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात में बात करते हैं दोस्तों। उन्नीसवां क्वेश्चन हमारे सामने है, बाबरनामा पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है। हमारे पास चार ऑप्शन है, मोहम्मद वजाद, काफिर सुलेमान, बाबर या फिर अबुल फजल। दोस्तों बाबरनामा जीवनी है किसकी, बाबर की, जिसको खुद बाबर ने ही लिखा था। ठीक है दोस्तों हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस हमारे सामने है, बम का दर्शन पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है। हमारे पास चार ऑप्शन है, भगवती चरण बोहरा, कालिदास, विष्णु शर्मा या फिर मुंशी प्रेमचंद्र। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए भगवती चरण बोहरा। तो दोस्तों आज के क्वेश्चन हमारे यहीं पे समाप्त होते हैं। ये सभी के सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर की बुक से रिलेटेड क्वेश्चन है जो कि किसी न किसी सरकारी नौकरी के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। दोस्तों आज हमने अपना पार्ट वन डिस्कस किया, हम पार्ट टू, पार्ट थ्री भी लेके आएंगे जिसमें हम प्रीवियस ईयर की बुक से रिलेटेड क्वेश्चन जो पूछे गए हैं वो डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर हमें बताइएगा, ताकि हमें आपका रिएक्शन अपनी वीडियो के प्रति मिल सके। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि Path Maker यूट्यूब फैमिली के द्वारा जो भी वीडियोस डाली जाएं वो आपको समय समय पर मिल सके। चलिए दोस्तों विदा लेते हैं आपसे, तब तक के लिए धन्यवाद।